Hello everyone, welcome to Pooja sweet home essence. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ एक recipe शेयर कर रही हूँ। ये है bengali fish curry, जो करी है वो मस्टर्ड सीड के ऊपर बेस्ड है। मतलब वो करी मस्टर्ड सीड से बनती है। ये बंगाल की बहुत ही फेमस डिश है जिसको कि बोला जाता है shorshe bata. ये बहुत ही टेस्टी बनती है। फिश करी का एक डिफरेंट वर्जन है और मेरे घर पे बंगाली फूड काफ़ी बनता रहता है और साउथ इंडियन भी। तो आज मैंने सोचा मैं वो recipe आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आप चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मैं कैसे बनाती हूँ bengali fish curry. तो आपके लिए मैं बना रही हूँ bengali fish curry.
इसके लिए सबसे पहले मैं 4 चम्मच मस्टर्ड सीड्स को पानी में डिप करके कुछ देर के लिए 15 से 20 मिनट के लिए रख दूँगी। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 टमाटर, 2-3 गार्लिक के क्लव्स और 8-10 हरी मिर्ची। फ़िश यहाँ पे मैं 1 kg ले रही हूँ जो यहाँ पे अवेलेबल होती है। आप कोई भी ले सकते हो जहाँ से आप बिलोंग करते हो, जिस रीजन से। मैं नमक और हल्दी से फ़िश को मैरिनेट कर रही हूँ और अच्छे तरीके से रब करके एक एक पीस के ऊपर मैं इनको लगाऊंगी, जिससे कि ये इक्वली हर पीस पे लग जाए और नमक और हल्दी फ़िश अच्छे से पकड़ ले। अब मैं गार्लिक क्लव्स और मस्टर्ड सीड को मिक्सचर में डाल के उसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी। अगर थोड़ा सा पानी चाहिए होगा तो आप पानी ऐड कर देना। मैंने ये स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लिया मस्टर्ड सीड और गार्लिक क्लव्स का। अब मैं पैन में तेल को अच्छे से गर्म कर रही हूँ और उसमें मैं मैरिनेटेड फ़िश को फ्राई करूँगी। और तेल हमारा गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फ़िश जो है वो चिपक जाती है। अब मैं फ़िश को आपको इस तरह से क्रिस्पी कर लेना है, उसके बाहर का कलर जो है हल्का हल्का ब्राउन आना शुरू हो जाए। इस तरह से आप जैसे आप देख रहे हो, ये फ़िश का पीस जो मैंने उठाया ना, इस तरह का फ़िश फ्राई हो गई है। अब मैं उसमें से तेल आधा बाहर निकाल दूंगी, ये भी यूज़ होगा, अभी मैं बताऊंगी आपको। आप ज़्यादा या कम हरी मिर्ची अपने हिसाब से डालना। सबसे पहले मैं तेल में हरी मिर्ची डाल रही हूँ क्योंकि हम लोग सब हरी मिर्ची खाते हैं। मैं 1/4 टीस्पून इसमें जीरा डाल रही हूँ और जीरा जैसे ही स्लेटर होगा मैं इसमें जो मेरा पेस्ट बनाया हुआ है मस्टर्ड सीड का और गार्लिक का, वो मैं इसमें ऐड करूँगी।
और हरी मिर्ची आप चाहे जितनी मर्ज़ी डाल सकते हो, क्योंकि ये साबुत ही रहेगी, तो बाद में जब आप फ़िश बनती है तो उसके साथ आप खा सकते हो। जो मिर्ची खाते हैं उनको ये खाने में बहुत अच्छी लगेगी। मैं ब्लेंडर में 2 हरी मिर्ची ले रही हूँ, इसको टमाटर के साथ मैं ब्लेंड कर लूँगी। हमें मस्टर्ड सीड को इसी तरह से ब्राउन करना है। आप इसको ढक के कीजिएगा क्योंकि इसके बहुत छींटे बाहर आते हैं, और इसको ऐसे ढक के ही मैं ब्राउन करती हूँ। शुरू में इसको ढक के पकाना है। आप देखिए पानी इसका ड्राई हो गया है और हमें इसको इसी तरह से भूनना है स्लो आंच पे। इसको अच्छे से भूनना इसलिए ज़रूरी है, आप देखिए ऑयल सेपरेट हो गया, पर आप ये अगर स्लो आंच पे रखेंगे तो ये जलेगी नहीं, ये अच्छी तरह से भून जाएगी और भूनना बहुत ज़रूरी है। मस्टर्ड को अच्छी तरह से भूनने से उसका कड़वापन चला जाता है। अब मैं इसमें नमक, हल्दी, चिली फ्लेक्स और धनिया पाउडर और थोड़ी सी देगी मिर्च डालूँगी। और मिर्ची जो है मैंने 2 ऑलरेडी डाली थी, टमाटर के साथ पीसी हुई है और बाकी साबुत है। अब यहाँ पे मुझे थोड़ा सा ऑयल कम लग रहा था तो मैंने ऑयल थोड़ा सा ऐड कर दिया जो मैंने बाहर निकाला हुआ था। और आप मसालों के साथ इसे स्लो आंच पे भूनेंगे। जब आप थोड़ी देर भूनोगे तो हर मसाला अपना कलर छोड़ेगा और इसका रंग भी बदलता जाएगा। मस्टर्ड भुन रही है तो ये मसाला भुनता जा रहा है, तो ये थोड़ा थोड़ा ऑयल भी सेपरेट करना शुरू हो कर देगा। बंगाली फूड पे बहुत ही वो वैरायटी ऑफ फूड खाते हैं। एक ही टाइम पे वो 3 से 4 डिश बनाते हैं क्योंकि वो किसी चीज़ की वेस्टेज नहीं करते। इवन छिलकों की भी सब्ज़ी बनती है। अब हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी ऐड कर रही हूँ इसकी ग्रेवी बनाने के लिए, और इस ग्रेवी को मैं 10 से 12 मिनट तक ऐसे ढक के पकाऊंगी। 12 मिनट में ये ग्रेवी रेडी हो जाएगी। ऑयल सेपरेट हो गया है। अब मैं इसमें 1 टीस्पून चीनी का डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। और जो हमारी फ़िश है जो मैंने फ्राई करके रखी हुई थी वो मैं इसमें ऐड करूँगी, क्योंकि इसको अब 2 मिनट के लिए ही बस पकाना है। ग्रेवी भी पकी हुई है और फ़िश भी पकी हुई है। बस इसको अच्छे से कोट कर देंगे मसाले के साथ। अभी 2 मिनट के बाद ही मैंने चेक कर लिया और इसमें मैंने धनिया डाल दिया और मैं गैस बंद कर दूँगी और इसको ढक के रख दूँगी।
15 मिनट के बाद मैंने लिड ओपन करके देखा है तो फ़िश हमारी रेडी हो गई है सर्व होने के लिए। अब मैं एक और तरीके से फ़िश को सर्व करने वाली हूँ जो मैं अभी आपको बताऊँगी। जब मैंने फ़िश फ्राई करा था तो सारे पीसेस मैंने ग्रेवी में नहीं डाले, कुछ बचा लिए, क्योंकि बंगाली जब भी फ़िश बनाते हैं वो 3 या 4 तरीके से बनाते हैं। 4 वैरायटीज़ होती है फ़िश की, उसमें से एक ऐसी वैरायटी है जो वो इनिशियली सर्व करते हैं, जैसा कि मैंने खाया हुआ है। तो वो ऐसे तेल लेते हैं और चावलों के ऊपर जो फ्राइड फ़िश का तेल है वो डालते हैं, उसमें वो थोड़े से प्याज और थोड़ी सी हरी मिर्ची और नमक छिड़कते हैं और फ्राइड फ़िश का पीस लेते हैं, उसको तोड़ के चावलों में मिक्स करके हाथ से खाया जाता है और ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। हमारी मस्टर्ड सीड fish curry ready है और ये recipe बहुत ही डिलीशियस है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे फीडबैक ज़रूर देना कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट भी करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलेगी अच्छी से अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करने के लिए। Thank you so much for watching and have a nice day.